हाय वेलकम. देखेंगे करंटली आपके पार्टनर्स की फीलिंग्स आप लोगों के लिए क्या है। कलेक्टिव जनरल timeless reading है, जब भी देखोगे उस वक्त की एनर्जीज होंगी। Page of cups, two of cups, temperance. Okay, currently आपके पार्टनर जो हैं आपके साथ रीयूनियन चाहते हैं, बस उनके अंदर बहुत सारा प्यार है आपके लिए, ठीक है। आपसे बात करना चाहते हैं, चीज़ें बैलेंस करना चाहते हैं, आपके साथ ट्रैवल करना चाहते हैं, आपके साथ रीयूनियन चाहते हैं, ठीक है। शॉर्ट में बनाती हूँ वीडियो, ठीक है। देख लेते हैं नेक्स्ट सेक्शन क्या है उनका आपकी तरफ। करंटली उनके अंदर काफ़ी ट्रू फीलिंग्स हैं आपके लिए, लव की एनर्जीज हैं, यूनियन की एनर्जी है, बहुत ही क्रेविंग हो रही है उनको आपकी। देख लेते हैं नेक्स्ट सेक्शन क्या है उनका आपकी तरफ। ओके, यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो हैं आपके वर्क प्लेस पे आपको मिलना चाहते हैं चुपके से, ठीक है, या फिर आएंगे अगर आप वर्किंग प्लेस अगर आप लोगों का सेम है तो। तो एंड अगर आप अपने पार्टनर को मैनिफेस्ट कर रहे थे तो आपके पार्टनर अब आगे बढ़ेंगे, ठीक है। अपनी उनकी स्टर्बन, जो ये स्टर्बन नेचर है उससे हटके बाहर निकलेंगे, आपकी मैनिफेस्टेशन पूरी होगी। पर ये आपके पार्टनर जो हैं आपसे आपके वर्किंग प्लेस पे छुप के मिलेंगे, ठीक है। एंड क्लियर कर लेती हूँ मैं कार्ड्स को, कुछ कन्फ्यूजन सा आ रहा है यहाँ पे। सेवन ऑफ सोर्ड्स को क्लियर करें ज़रा। सन, ओके, एक्चुअली ये आपके पार्टनर चाहते हैं आपके साथ हिडन कनेक्शन, ठीक है। तो अगर मैं नेक्स्ट सेक्शन में कहूँ तो हाँ आपके लिए एक्शन लेंगे, पर छुप छुपा के लेंगे, जैसे चुपके से मिलना। ओके, और मेरे ख्याल से इनके इस बिहेवियर को आप पसंद नहीं करोगे, जिसकी वजह से आपका फिर दिल टूटेगा एंड फिर आप अपने में लग जाओगे। ओवरऑल मैं कहूँ तो यहाँ पे अगर आप लोग अपने पार्टनर के साथ यूनियन मैनिफेस्ट कर रहे हो तो प्लीज़ मैनिफेस्ट मत कीजिए, अपने ऊपर ध्यान दीजिए, इनर वर्क करो, क्योंकि अगर आप मैनिफेस्ट कर लोगे तो वो फिर आपको ट्रिगर दे के जाएंगे।
आज की रीडिंग में ही है, स्पेशली ट्विन फ्लेम्स वाले, जो ट्विन फ्लेम्स अपने काउंटर पार्ट को मैनिफेस्ट कर रहे हैं, प्लीज़ स्टॉप राइट नाउ। ऐसा मत कीजिए। मैनिफेस्ट करोगे वो आपकी तरफ आएंगे, बट वो आपको पूरी तरह से एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है। बस वो इंजॉय करना चाहते हैं आपके साथ, हिडन रिलेशनशिप चाहते हैं। इस कनेक्शन को वो समझने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। आएंगे आपको ट्रिगर करके जाएंगे। तो इट्स बेटर कि आप इनर वर्क पे ध्यान दो और अपने पार्टनर को मैनिफेस्ट करना बंद कर दो। एंड जब तक आपको ना लगे कि आपके पार्टनर आपको पूरी तरह से कम्प्लीटली एक्सेप्ट करने के लिए तैयार है, तब तक आपको इनर वर्क ही करना है। ठीक है, गाइडेंस देख लेते हैं आप लोगों के लिए क्या है। ऐसा नहीं है कि वो प्यार नहीं करते, प्यार करते हैं, but you know society and all उनके लिए ज़्यादा मैटर करती है। डिवाइन प्लीज़ गाइडेंस दीजिए मेरे व्यूअर्स के लिए उनके कनेक्शन पे। डिटैचमेंट, वही मैंने कहा, अपना इनर वर्क करिए एंड इस कनेक्शन से डिटैच हो जाइए। जब आपका परमानेंट यूनियन का टाइम आएगा तो आप लोग यूनियन में आ जाओगे। तो अभी आपको यही गाइडेंस दी जा रही है, मैनिफेस्ट अगर आप अपने काउंटर पार्ट को, ये सिर्फ ट्विन फ्लेम जर्नी वालों के लिए, उनको मैनिफेस्ट कर रहे हो तो प्लीज़ मत करो, सिर्फ अपने ऊपर वर्क करो और डिवाइन पे सरेंडर कर दो और डिटैच हो जाओ। ठीक है, तो आपकी इस जर्नी में आपको सक्सेस मिलेगी। नहीं तो आप लोग यही, वो आएंगे ट्रिगर करके चले जाएंगे, आएंगे आपको हर्ट करके चले जाएंगे, यही चलता रहेगा। तो आप अपने इनर वर्क पे, अपनी ग्रोथ पे ध्यान दो, तो आपके लिए डिवाइन ने कुछ बेस्ट प्लान किया हुआ है, उन पे ट्रस्ट करो। ये है आज की reading. God bless you all, take care.